भारत के ऐसे जानबर जो जल्द ही बिलुप्त हो जाएंगे और लाष्ट वाला तो हमारा गंगा नदी में ही पाया जाता है इसे लाल सिर वाला गिद भी कहा जाता है यह देखने में आपको बहुत ही खुबसूरत लगेगा पर यह मरे हो जानबरों को भी खा जाता है इनकी लबाई 76-86 cm तक होती है, इनका श्रीर काला और सिरलाल होता है, राचिन काल में इनकी संख्य बहुत ज्यादा थी, पर आज ये बिलुप्त होने की कगार पर है दोस्तों ये बड़ी चोंच बाला जानवर दिखने में तो काफी सुंदर लगता है, इसे भारत में धनेश पक्षी के नाम से भी जाना चाता है, आप इनकी पहचान इसकी लंबी चोंच देकर भी कर सकते हैं, पर इनकी प्रजाते में बिलुप्त होने की कगार पर है भारत के गंगा नदी और पाकिस्तान की सिंदु नदी में पाई जाने वाली ये मचली नेत्रहिन होती है, इन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता, साथ ही में ये भारत का राश्ट्री जली जीव भी है, जो की बिलुप्ति की कगार के काफी निकट है, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें